दोस्तो अपने अगर हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबादें कि हम लागते रते हैं नहीं बिजनिस आइडियाज और नहीं जनकारी क्यों आपके लिए कि दोस्तो विडियो में जो मसीन आपको दिक रही है वो है अल्मूनियम फॉइल से कंटेनर मेकिंग मसीन कहते है और इस मसीन के जैए अलग अलंगास और डिज़ाइन के कंटेनर और एक् connector Northeast को बनाना बहुत लागा हुआ है जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है मसीन में एक साइड अल्मोनियम फॉयल का रोल लगा हुआ है और मसीन में लगे डाई के हिसाब से मसीन अपने आप अल्मोनियम फॉयल के बॉक्स त्यार कर रही है और ऐसे प्लांट को अपक्योवल एक ओपरेटर और दो हेलपर की मदद से बड़े अराम से चला सकते हैं तो दोस्तो पहले इसके मैनिफेक्ट्रिंग प्रोसेस को देखते हैं आप 8 गंट के काम करके 35 जैसे 40 ये कंटेनर त्यार कर सकते हैं और ये मसीन आपको सेमी आटोमेटिक और फुली आटोमेटिक मिल जाएगी ये 3 फिल्स बिजली से चलती है और इसके लिए 4-10 बोल्ट की बिजली की जुरुत होती यानि जैसे मसीन की कैपसिटी रैसा मसीन का प्राइस और अगर आपके पास फाइनेंस की प्रव्लम है तो आप मेनिफेक्ट्रिंग यूनिट के तहट आप लोन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं और ऐसे प्लान के लिए लोन ही बड़ी असानी से मिल जाता है दोस्तों अगर बाब करें अल्मुनियम फॉयल कंटेनर के मार्केटिंग की तो इसका इस्तुमार लगबग हर रेस्टुरेंट, होटल, डावा, फूड स्टॉल, सूपर मार्केट, बेकरी सोप, स्वीट सोप, इत्यादी के दवारा के जाता है उनके दोरा त्यार फूट, स्वीट को पैक और सर्फ करने के लिए क्योंकि अल्मुनियम फॉयल में फैक किये गए खाने को बीना खराब हुए ज़्यादा ज़्यादा देर तक रखा जा सकता है और इस बिजनेस में सक्सेस के लिए आपको मार्केट में थोड़ी रिसर्फ करनी होगी आपको पता करना होगा कि आपके कम्पेटीटर किस क्वालिटी का कंटेनर बना के किस प्राइस में बेच रहे हैं से वो है Almonium Foil और इसके सप्लायर आपको हर बड़े सहर में मिल जाएंगे जिनकी जरिया इपने बिजनेस के लिए raw materials खरी सकते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजए और बेल आइकन को भी दबाले जिए इससे हमारे चैनल पर जो भी वीडियो अप्लोड किये जाएंगे उसकी सूचना आपको दोस्तो इस वीडियो में इतना है मुईट करता हूं कि अपनी वीडियो जूर पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना पूले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नहीं बिजनेस आइडियास पूंचे सबसे पहले आपके पूले